नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का आप लोगों के अपने चैनल में। मैं रुद्र आप लोगों का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, वीडियो आज का होने वाला है JSW energy, जो कि एक मिड कैप एनर्जी कंपनी है, जो जिसका मेन बिजनेस है एनर्जी को ये जनरेट करता है और ये डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। एनालाइजिंग पार्ट भी होगा इसमें, सब कुछ होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक बात देखिए दोस्तों, मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, चुन चुन के ये मिड कैप शेयर्स जो बुलिश स्टॉक्स है मार्केट में, जो अभी मतलब बहुत ज़्यादा पॉजिटिव में सेंटीमेंट में है, तो ये सब खोज खाज के रिसर्च करके ले आता हूँ। इसके बदले में दोस्तों मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, बस एक लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर, प्लीज़ ये तीन चीज़ कर दीजिए प्लीज़ दोस्तों, प्लीज़। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले रिटर्न की ओर चलते हैं। मैंने आपसे जो कहा था, ये मार्केट सेंटीमेंट के हिसाब से बहुत ही पॉजिटिव है अभी, क्योंकि हाल फिलहाल में एक रिसर्च सामने आया था कि ये जो क्वार्टर अभी चल रहा है, अप्रैल, मई और जून, ये तीन महीने चलेगा, इसमें से अभी भी डेढ़ महीना भी नहीं हुआ है, उसमें ही जो एनर्जी कंजम्पशन है, इंडस्ट्रियल बोलिए, हाउस होल्ड बोलिए, कमर्शियल बोलिए, जो भी बोलिए, तीस परसेंट से ऊपर बढ़ गया है। मतलब लोग ज़्यादा एनर्जी यूज़ कर रहे हैं। आपको पता ही होगा JSW energy एक लीडिंग एनर्जी कंपनी है, तो इसका सीधा सीधा फ़ायदा इसको होगा और मार्केट भी ये चीज़ जानता है। इसीलिए देखिए कितना ज़्यादा रिटर्न दे रहा है मार्केट, दस परसेंट एक वीक में, वन मंथ में ट्वेंटी परसेंट के ऊपर, तीन मंथ में फिफ्टी सिक्स परसेंट के आसपास, छः महीने में ये एक सौ दो परसेंट के आसपास, एक साल में ये दो सौ चार परसेंट के आसपास, और दो साल और तीन साल में भी अच्छा खासा रिटर्न दे रहा है ये कंपनी। अब चलते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स की ओर। अब देख सकते हैं कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अप्रोक्सीमेटली बीस हज़ार करोड़ के आसपास का है। डिविडेंड परसेंटेज दस percent, dividend yield zero point eight three, लगभग वन के आसपास। जो वन पॉइंट वन एट का ई पी एस है वो भी अच्छा बनाते हैं एक पावर कंपनी के हिसाब से। अब चलते हैं दोस्तों इसके कुछ स्ट्रेंथ्स की ओर। देखिए ये कंपनी अपना जो कैपिटल है, शेयर कैपिटल, जिसको शेयर होल्डर्स फंड भी कहते हैं, वो लास्ट दो साल से बहुत इफेक्टिवली यूज़ कर रहा है। इसी के साथ साथ इसका इफेक्ट सीधा पड़ रहा है रिटर्न ऑन इक्विटी के ऊपर। लास्ट दो साल से ये भी इम्प्रूव कर रहा है। जो एसेट है कंपनी का वो भी बहुत एफिशिएंटली यूज़ कर रहा है ये कंपनी और प्रॉफिट भी अच्छा खासा जनरेट कर रही है। इसलिए आप देख सकते हैं रिटर्न ऑन एसेट्स लास्ट दो साल से वो भी लगातार बढ़ रहा है। आप देख सकते हैं कंपनी का जो नेट कैश एबिलिटी है जनरेट करने का, नेट कैश जनरेट करने का जो एबिलिटी है वो भी बढ़ रहा है। मतलब कंपनी कैश सरप्लस कंपनी कह सकते हैं आप। नेट प्रॉफिट एनुअली बढ़ रहा है लास्ट दो साल से। सबसे मेन जो बात है, कंपनी का जो प्रमोटर का शेयर है वो जो प्लेज था, गिरवी था, वो लगातार घट रहा है। मतलब कंपनी फिनेंशियली बहुत स्ट्रांग हो रही है, इसीलिए प्रमोटर्स अपना जो गिरवी शेयर है वो छुड़ा रहे हैं टाइम के टाइम।
कंपनी ने 20 परसेंट के ऊपर मार्केट कैपिटलाइजेशन गेन किया है वन मंथ में। 20 परसेंट के ऊपर आपको रिटर्न दिया है मतलब गेन किया है स्टॉक। स्टॉक का जो मूविंग एवरेज है और जो स्टॉक का जो मोमेंटम है वो बहुत ही तगड़ा है, शॉर्ट मीडियम लॉन्ग तीनों टर्म में। देखिए जो मैं आपको कह रहा था, सारे टेक्निकल रेटिंग इसको बुलिश दिखा रहा है। अब मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। देख सकते हैं आप जो मूविंग एवरेज है पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ डेज़ का जो एम ए है मूविंग एवरेज, वो सब इसको बुलिश दिखा रहा है। चलते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स की ओर। आप देख सकते हैं तीन इसको बुलिश दिखा रहा है, कुछ इसको ओवरबोर्ड दिखा रहा है। इसीलिए मैं आपको एक सजेशन दूंगा, जब भी ये स्टॉक थोड़ा सा भी करेक्शन दे, थोड़ा सा भी ये डिप मिले आपको, खरीदना ज़रूर खरीदना, अपने हिसाब से खरीदना, रिसर्च की ओर, रिसर्च के साथ सॉरी। अब देख सकते हैं जो मार्केट क्रॉसओवर है वो short term, medium term, long term तीनों डीएमए में, डीएम जो डीएमए क्रॉसओवर है तीनों में भी ये बुलिश दिखा रहा है। चलते हैं सेंटीमेंट की ओर। एक स्टॉक कैसा चलेगा और वो सेक्टर कैसा चलेगा, ये मार्केट सेंटीमेंट बहुत आपको एक पॉजिटिव इंडिकेशन देती है। अगर जो मार्केट सेंटीमेंट है वो नेगेटिव में है, मतलब <clears throat> आप उस स्टॉक को शॉर्ट कर सकते हैं, शॉर्ट सेल कर सकते हैं। अगर पॉजिटिव में है आप invest, short trading, sorry day trading, intraday सब कुछ कर सकते हैं। <clears throat> तो आप देख सकते हैं 96 परसेंट का इसमें पॉजिटिव व्यू दिखा रहा है अभी, मतलब मार्केट सेंटीमेंट बहुत ही इसका तगड़ा पॉजिटिव है। अब चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज़ की ओर। अब देख सकते हैं कंपनी का जो थ्री ईयर का कैगर सेल्स है वो माइनस टू पॉइंट थ्री नाइन से जीरो पॉइंट जीरो फोर आया है, मतलब पॉजिटिव टेरिटरी में आ गया है। अब देख सकते हैं जो थ्री ईयर का कैगर नेट प्रॉफिट परसेंटेज है वो भी लगातार बढ़ रहा है, उन्नीस पॉइंट बयालीस परसेंट है। अब आते हैं कंपनी का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, इन्वेस्टमेंट जो लोग करते हैं इसको बहुत अच्छी तरीके से देखते हैं। आप इसको देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कंपनी का जो फ्यूचर है वो कैसा होने वाला है। डेट टू इक्विटी रेशियो, मतलब कंपनी का कितना डेट है, लोन है, 0.78 था मार्च 2019 में, मार्च 2020 में ये 0.71 हो गया है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी उसके साथ साथ ही बढ़ा है, मतलब कंपनी का जो फिनेंशियल है वो बहुत ही स्ट्रांग है, 1.73 से 1.97। इसके साथ ही आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग मार्जिन सुधरा है, नेट प्रॉफिट मार्जिन बहुत अच्छा सेवन से ट्वेल्व सीधा, रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा बढ़ा है 5.87 से 9.44, आरओसी मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये भी बढ़ा है 9.54 से 10.09, रिटर्न ऑन एसेट्स 2.68 से 4.38, सब तरफ ये पॉजिटिव है। ये देखिए जो प्रोमोटर का जो पैटर्न है होल्डिंग का और बाकी जो होल्डिंग का पैटर्न है शेयर होल्डिंग का, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जो शेयर प्लेज था मतलब गिरवी था मार्च 2019 में 59.97, आप कह सकते हैं लगभग 60 परसेंट जो प्रमोटर का शेयर था वो गिरवी था। और देख सकते हैं टाइम जितना बढ़ता गया और प्रमोटर ने अपना जो शेयर है वो गिरवी छुड़ा लिया। अभी हाल ही में जो सितंबर 20 का है 44.47 है, उसके बाद भी जो नतीजा आएगा वो भी हमें पॉजिटिव ही मिलेगा। मतलब कंपनी का जो प्रमोटर है वो अपना हैंड मजबूत कर रहे हैं, कंपनी का जो पकड़ है प्रमोटर की ओर वो भी लगातार बढ़ रहा है। तो इसी के साथ ख़त्म करते हैं आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर प्लीज़ कर दीजिए। फ्री में आपको मैं इतना कुछ दे रहा हूँ, प्लीज़ कुछ ना कुछ मेरा हेल्प करिए। ख़त्म करते हैं हमारा आज का वीडियो। अगले वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी। नमस्ते।